हेलो एवरीवन, आज shanvi kitchen में बनाने वाले हैं सिर्फ आलूओं से बहुत ही tasty, healthy, super easy, super tasty nashta, जिसको हम सिर्फ एक चम्मच तेल से बनाएंगे और आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं, बिना साबूदाना भिगोए, बिना झंझट, सिर्फ आलूओं से बनाकर। बच्चों को आप सुबह सुबह एक कटोरी दे दीजिए, आप खा लीजिए, दिन भर एनर्जी मिलती रहेगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। उसके लिए तीन चार आलू ले लेना है, धो लेना है, छील करके पहले इस तरह से लंबा लंबा काटेंगे, उसके बाद रफली हमें इनको काट लेना है मोटे मोटे टुकड़ों में, जैसे भी आपको अच्छा लगे आप उस तरह से इनके टुकड़े कर लीजिए। अभी आप आलू कम ज़्यादा आपके हिसाब से कर लीजिए, मोटे मोटे टुकड़े इस तरीके से काट लेंगे और उसके बाद हमें क्या करना है, इसको पानी में डाल करके रख देना है। इससे ये होगा कि आलू काले नहीं पड़ेंगे। ये देखिए इस तरह से पानी में डाल कर रख देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिए हैं दो टमाटर और तीन हरी मिर्च, क्योंकि ये इसको मैं व्रत के लिए बना रही हूँ। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें थोड़ी सी वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं, बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेंगी। अभी मैंने सिर्फ एक चम्मच तेल में बनाना है, तो यहाँ पर कुकर में मैंने एक चम्मच ले लिया है तेल, क्योंकि हम इस रेसिपी को आज कुकर में बनाएंगे जो कि मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगी। उसके साथ ही हमें यहाँ पर लिए हैं आधा कटोरी मूंगफली दाने और इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। बहुत फटाफट से ये बनकर तैयार हो जाएगी फ्रेंड्स। आप इसको ज़रूर से बनाइएगा, खाइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा और ऐसी ही बढ़िया वाली रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। देखिए बचे हुए तेल में आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। जैसे ही हमारा ज़ीरा अच्छे से भुन जाएगा, यहाँ पर मैंने डाल दी है हरी मिर्च। अब हरी मिर्च को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा ही हम इसको भून लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर जो हमने टमाटर को काट करके रखा था ना, उसे भी डाल देंगे। अब अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं, ऐसा नाश्ता बना रहे हैं, तो इसी स्टेज पर आपको थोड़ी सी वेजिटेबल्स भी इसमें ऐड कर देना है, ताकि वेजिटेबल्स हल्की सी भुन जाएंगी। टमाटर हल्का सा सॉफ्ट होने लग गया है, तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ नमक। तो मैंने एक चम्मच व्रत वाला नमक डाल दिया है और उसके बाद यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक डालने से क्या होता है कि टमाटर बहुत जल्दी से पकने लग जाते हैं। फ्रेंड्स ये पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसको बनाकर कुकर में रख दीजिए, साथ में दूसरा काम कर लीजिए, आपको पता भी नहीं चलेगा, आपका व्रत वाला और सुपर टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। साथ ही में थोड़ी सी काली मिर्च डाल दी है मैंने कुटी हुई। अगर आप नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। फ्लेवर आप मसाले आपके हिसाब से कोई भी ऐड कर सकते हैं। अभी टमाटर हल्का सा पक गया है तो मैं इसमें डाल दूंगी कटे हुए आलू। पानी से निकाल कर अच्छे से धो करके यहाँ पर आलूओं को मैंने ऐड कर दिया है। अब देखिए ये जो नाश्ता बना रहे हैं ना, ये इतना चटपटा मज़ेदार होता है ना, इसमें खट्टा मीठा तीखा चटपटा सारे फ्लेवर आपको एक साथ मिल जाते हैं। तो टमाटर यहाँ पर जो मैंने डाले हैं वो बहुत खट्टे हैं, तो मैं बहुत थोड़ा सा अमचूर डाल रही हूँ। अगर आपके टमाटर खट्टे नहीं हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा अमचूर डाल दीजिए, या तो चाट मसाला डाल सकते हैं।
यहाँ पर एक चम्मच चीनी डालेंगे हल्के से मीठे फ्लेवर के लिए, जो टैंगी वाला टेस्ट आएगा ना, बहुत ही मज़ेदार लगता है। बस चीनी और मसाले को डाल करके अच्छे से हमें कर देना है मिक्स। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। पानी कम ज़्यादा आप आपके आलूओं के हिसाब से कर सकते हैं। जितना ये नाश्ता मैं बना रही हूँ आराम से चार लोग खा सकते हैं इसको। बस अभी हमें इसको ढक करके अच्छे से दो तीन सीटी आने तक पकाना है। हमें इनको तो इतना पकाना है कि आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। देखिए पाँच दस मिनट के बाद जब मैंने इस तरह से कुकर खोला तो यहाँ पर देखिए आलू बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स कभी-कभी होता है ना, सुबह की भाग दौड़ होती है, शाम की छोटी मोटी भूख, बहुत देर तक किचन में काम करने का मन भी नहीं होता, तब आप इस नाश्ते को बना करके खाइए। या कभी आप साबूदाना भिगाना भूल जाते हैं तब भी आप इस नाश्ते को बनाकर व्रत में खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत एनर्जी से भरपूर है। अभी मैंने जो मूंगफली दाने को भूना था उसको अच्छे से कूट लिया था। कूटने के बाद हमें इसमें डाल देना है। अब आपको यहाँ पे करना है मेन काम, आपको यहाँ पर आलूओं को तब तक चलाना है और यहाँ पर फ्लेम को रखना है आपको लो, और लो फ्लेम पर इसको अच्छे से चलाना है जब तक कि ये अच्छे से घुल ना जाए। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आलू के छोटे-छोटे से टुकड़े रहना चाहिए, एकदम इसको घोल नहीं बना देना है हमें। छोटे-छोटे से टुकड़े रहेंगे, मूंगफली दाने जब मुंह में आएंगे ना तो सुपर टेस्टी ये लगेंगे और खाने में और देखने में तो बहुत ही मज़ेदार लग रहा है। तो बस टेस्टी हेल्दी alu tamatar ka soup कह लीजिए या कह लीजिए कि व्रत वाला इंस्टेंट वाला नाश्ता हमारा बन करके तैयार है। बच्चों को दीजिए, आप खाइए और आप इसको व्रत में भी खाइए। बहुत टेस्टी वाला खट्टा मीठा तीखा chatpata nashta बनकर तैयार है। तो आप इसको एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।